अल्वर भारत के राजस्थान राज मिस्थित एक आतिहासिक और खुबसूरत शहर है जो अरावली परवत्माला से घिरा हुआ है ये शहर अपनी आतिहासिक और प्राक्रितिक सुंदर्टा के कारण इतिहास प्रेमियों के लिए एक अद्बुत और स्वर्ग के समान माना जात प्रेंड पौराने कथाओं के अनुसार इस शहर को मत्सदेश के नाम से जाना जाता था यहां पांड़ों ने अपने निर्वासन का तेरा वा वर्ष भेश बदल कर विताया था एतिहासिक लूप से यह स्थान मिवार के नाम से भी जाना जाता था दोस्तों यह शहर सुंदर जीलों भावे महलों शांदार मंदिरों शांदार समारकों और विशाल किलों के लिए प्रसिद्ध है वर्तमार में यह शहर राजस्थान का मैत्रपून और योगिक शहर भी है यह राजस्थान का आठवा बड़ा नगर भी है जो लगभग 8380 वर किलोमीटर शेत्रफल में पहला हुआ है दोस्तों यह शहर अब देश के राश्ट्रिय राजधानी शेत्र में आ गया है यह पहले अहीरवाल शेत्र का भाग था फ्रेंड जितना खुबसूरत यह शहर है वैसा ही इसका इतिहास भी है राजस्थान का सिंग द्वार नाम से तसिद्ध अलवर जिले की स्थापना कच्छवाहा वंश के राव राजा प्रताफ सिंग द्वारा की गई थी अलवर का इतिहास अनेक शौरिगाथाओं से भरा पड़ा है फ्रेंड नहारतीय संस्कुति का पर्चम फेराने वाले स्वामी विवेकानन जी इस शहर में दो बार आय थे दोस्तों अगर बात करें इस शहर की जनसंख्या की तो 2011 की जंगर्णा के अनुसार 36 लाग के लगभग है और इस शहर में मुक्यत हिंदी राजस्थानी या खड़ी बोली बोली जाती है अलवर के लोगों को उनकी संस्कृती सम्रदील और विविद्दा के लिए जाना जाता है अलवर संग शवीद दर्शित करता है यहां स्थित नीमराना की बावडी विजय मंदिर महल मूसी महरानी की छत्री नारायणी माता मंदिर पांडुपोल हनुमान मंदिर सरिस्का पैलेस तिजारा जैन मंदिर सिली सेर लेक सरिसका राष्ट्रिय और द्यान स्थित हैं जो लोगों को खेड़ा बहरोर नीमराना अदी जगह पर नेक और द्योगी के काईया कारिरत है और अलबर के भिवारी में नोटों की स्याही बनाने का कार खाना भी है तता राजस्थान की प्रथम प्यार्ज मंदी इसी जिले में है इसके अलावा भारत का पहला इंटीग्रेटिट ट्रि केंद्र भी है यहां उचर्शिक्षा हे तु अनेक महाविद्याले एवं मिजी जीनियरिंग कॉलेज है यह शहर दिल्ली से 160 किलोमीटर दूर है और राजस्थान की राजधानी जैपुर से 150 किलोमीटर दूर है दोस्तों इस शहर की सीमा भरतपुर दौसा जैपुर वर्सी करते हैं दिल्चस्पात यह है कि अलवर का यह प्राचीन किला बाबर के समय से भी पहले का बना हुआ है यह किला अरावली पहाड़ी पर लगभग 304 मीटर की उचाई पर स्थित है दोस्तों अगर आपको इतिहास में रुची है तो आपको अलवर के म्यूजियम को सवी सदी की मुगल और राजबुतानाकाल की स्थापत्य कलाव और खूबसूरत प्रिंटिंग्स का कलेक्शन देख सकते हैं दोस्तों अगर आपको जीले दिखना पसंद है तो आप अलवर से लगभग 16 किलोमीटर की दूरी पर स्थित सिली से जील विजिट करने जा सकते ह चीखर विजिट कर देता है दोस्तों यहान स्थित भांगर का किला एक पर्षिध प्रेतन्स थल भांगडर का किला अलवर जिल्ले की अरवले परवतमौला में सरस्का प्यारण पर स्थित यह किला धलान वाले लाके में पहाडियों के तल पर बसा हुआ है जो देखने में बेहत भयानक लगता है जो अपनी भुद्याक किसों की वजह से सबसे ज्यादा चर्चा में बना रहता है यह किला यहां हुने वाली घटनाओं की वजह से एकना ज्यादा फिमस है कि कोई भी इस किले के अंदर अखिला जाने से डरता है। भारतिय पुराता प्रसर्वेक्षन ने इस किले में रात के समय पर इटकों और स्थानिय लोगों के प्रवेश पर भी रोप लगा रखी है। फ्रेंड यहां स्थित विने विलास महल भीतर से काफी खूबसूरत बना हुआ है। इसे सिटी पैलेस के नाम से भी जाना जाता है। यहां का रोचक इतिहास और यहां की स्थापत्य कला दोनों ही सेलानियों को आकरशित करते हैं। अठारावी सदी में बना ये महल मुगल और राजकुताना शैली का मिलाद जुला संगम है। यहां की उपरी मंजिल पर एक म्यूजियम भी है जहां आपको राजसी जीवन से जुरी विवित प्रकार की वस्तों देखने को मिलती है। पर आज की वीडियो में एतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।